हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। आज की क्लास में हम जीके और जीएस के mix top 51 very very important question discuss करने वाले हैं। अगर आपका भी आने वाला एग्जाम है, चाहे आपका एग्जाम आर्मी जीडी है, आर्मी क्लर्क है, ट्रेड्समैन है, टेक्निकल है, आज की क्लास सभी के लिए समान रूप से महत्वपूर्ण होने वाली है। तो मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि प्रश्नों की संख्या इक्यावन है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 35 क्वेश्चन राइट करने का। पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर और लास्ट में सभी का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए कि इन इक्यावन प्रश्नों में आज आपका स्कोर कितना हुआ है। पहला क्वेश्चन है, सी के नायडू कप किस खेल से संबंधित है? जल्दी से आंसर देंगे। ऑप्शन है बैडमिंटन, फुटबॉल, क्रिकेट या फिर टेबल टेनिस। तो आंसर मैच कीजिएगा। अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है क्रिकेट, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। सी के नायडू कप का संबंध क्रिकेट खेल से है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपके सामने स्क्रीन पर, भारत में वीरता का सर्वोच्च सैनिक पुरस्कार कौन सा है? Which is the highest military award for gallantry in India? Option है परमवीर चक्र, अशोक चक्र, कीर्ति चक्र या फिर पद्मश्री। तो जिन्होंने भी यहाँ पे ऑप्शन ए को आंसर दिया है परमवीर चक्र, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। और देखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है सर्वोच्च गैर सैनिक पुरस्कार, सर्वोच्च गैर सैनिक पुरस्कार, तब आपको आंसर करना है अशोक चक्र। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर जल्दी से देंगे। क्वेश्चन है, बाउल किस राज्य का लोक नृत्य है? Baul is the folk dance of which state? Maharashtra, Uttar Pradesh, Jharkhand, Paschim Bengal. Right answer option D रहेगा। जिन्होंने भी पश्चिम बंगाल को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी? वेरी वेरी स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए। Which of the following was the first talkative film of India? तो आंसर मैच करेंगे। अगर आप सभी ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं आलम आरा, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आलम आरा भारत की पहली बोलने वाली फिल्म थी। Next question, question number five है, कोशिका में न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? जल्दी से आंसर दीजिएगा इस प्रश्न का। Who was the first to discover the nucleus in the cell? Option आपके सामने है, समय चाहिए तो आप सेशन को बीच में रोक सकते हैं।
न्यूक्लियस का मतलब क्या है हिंदी में बता देता हूं, केंद्रक। कोशिका में केंद्रक की खोज किसने की है? तो ये की है रॉबर्ट ब्राउन ने। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने स्क्रीन पर, मिनी माता रोग किस कारण से होता है? ऑप्शन है सीसा, कैडमियम, जस्ता या फिर पारा। तो देखिएगा मिनी माता रोग जो है यह जल में पारे के मिलने से होता है, यानी कि पारे युक्त जल से मिनी माता रोग होता है। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? Which of the following is not a root. Option आपके सामने है आलू, मूली, गाजर या फिर जिमीकंद। तो सही जवाब जिन्होंने भी यहाँ पे ऑप्शन ए को दिया है आलू, उनका करेक्ट आंसर है। आलू जो है यह क्या है? तने का एक प्रकार है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर देंगे। हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान कितना है? परमाणु संख्या हाइड्रोजन की कितनी है, जल्दी से बताइए। तो बिल्कुल राइट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन डी को दिया है एक, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। इसको करेक्ट कर लेना, ये हाइड्रोजन की परमाणु संख्या है। क्लियर है? ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर जल्दी से दीजिएगा। लोहा, एल्यूमिनियम, चांदी एवं तांबा में से किस धातु में अधिकतम ऊष्मा चालकता होती है? जल्दी से आंसर दीजिए, very very important. Which metal has the highest thermal conductivity among iron, aluminium, silver and copper? Right answer option A रहेगा, चांदी में ऊष्मा चालकता सर्वाधिक होती है। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर दस, केल्विन डैश मापने की इकाई है। सिंपल सा प्रश्न है, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। तापमान, घनत्व, आयतन, भार। आंसर मैच कीजिएगा। अगर आप सभी यहाँ पे ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं टेम्परेचर, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। फटाफट से प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, सभी को टेस्ट लगाना है और लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, प्रिज्म से प्रकाश गुजारने पर कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है? सफेद रंग, लाल रंग, बैंगनी रंग या फिर हरा रंग?
तो सही जवाब मैच करेंगे ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बैंगनी रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है, क्योंकि बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य क्या होता है? सबसे कम होता है, इसलिए यह रंग अधिक फैलता है। क्वेश्चन नंबर बारह, श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण होता है? बताइएगा जल्दी से, आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है ये वाला प्रश्न पहले भी। श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण है? सही जवाब आपका यहाँ पर ऑप्शन डी रहेगा, सात रंगों का मिश्रण है। क्वेश्चन नंबर तेरह, गैनीमेड किस ग्रह का उपग्रह है? Ganymede is the satellite of which planet? Shani, Arun, Brihaspati या फिर पृथ्वी? आंसर मैच कीजिएगा, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। गैनीमेड जो है यह बृहस्पति ग्रह का उपग्रह है। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर चौदह, कौन सी काल्पनिक रेखा जीरो डिग्री अक्षांश पर स्थित है? Which imaginary line lies at zero degree latitude? जल्दी से आंसर दीजिएगा, ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन पर हैं, तो मैच कीजिए। जो भी ऑप्शन बी को आंसर दे रहा है इक्वेटर लाइन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जीरो डिग्री अक्षांश भूमध्य रेखा पर स्थित है, इसको विषुवत रेखा भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, विषुवत रेखा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मानचित्र बनाने के विज्ञान को क्या कहते हैं? What is the science of making maps called? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए रहेगा, कार्टोग्राफी। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। लोयस पठार कहाँ स्थित है, जल्दी से बताइए। Where is the Loess plateau located? Canada, Russia, China या फिर जापान? तो क्या आंसर कर रहे हो? जो भी यहाँ पे ऑप्शन सी को आंसर दे रहा है चाइना, उनका करेक्ट आंसर है। लोयस का पठार जो है यह चाइना में है। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है राइट आंसर है, मैच करिएगा। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने। ओटावा डैश की राजधानी है। Ottawa is the capital of which country? Australia, Portugal, Canada, Spain. सही जवाब रहेगा इसका ऑप्शन सी, ओटावा जो है कनाडा की राजधानी है। अगर आपने ऑप्शन सी को आंसर दिया है आपका आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ चलते हैं, सामने है स्क्रीन पर। हिमालय पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? ज्वालामुखी पर्वत का, अवशिष्ट पर्वत का, ब्लॉक पर्वत का या फिर वलित पर्वत का?
तो ज्वाल हिमालयी पर्वत जो है यह वलित पर्वत का उदाहरण है। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने है स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर दीजिए। भारतीय संविधान में संघवाद किस देश के संविधान से लिया गया है? Super important question. ऑप्शन है यूरोप, कनाडा, स्पेन या फिर Japan. From which country is federalism taken in the Indian constitution? तो आंसर मैच कीजिएगा। संघवाद जो है यह कनाडा के संविधान से लिया गया है। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मैं उम्मीद करूंगा सभी विद्यार्थी बिल्कुल सही आंसर दे रहे होंगे और आपको आज का टेस्ट भी पसंद आ रहा होगा। पूरे 51 प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं हम, थोड़ी सी लंबी क्लास होगी। अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है और अगर आपने अभी तक हमारा सेशन लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपका कोई भी फ्रेंड आर्मी की तैयारी कर रहा है तो उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि लग, आपको लगता है कि हमारा चैनल आपके एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल है और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद सभी को बेल आइकन ज़रूर दबाना है। और डेली सुबह 10 बजे हमारी क्लास होती है, इसको आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 20 है, भारत के संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? ऑप्शन है doctor Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru, B N Rao, B R Ambedkar. Correct answer option C रहेगा बी एन राव। भारत के संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो बी एन राव था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने, भारतीय संविधान का भाग चार ए किसके बारे में उल्लेख करता है? मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक सिद्धांत, मूल कर्तव्य या फिर संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो देखिएगा ये भाग चार ए के बारे में पूछा है तो ये मूल कर्तव्यों के बारे में उल्लेख करता है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। साथ में आपसे आर्टिकल भी पूछ सकता है, मूल कर्तव्य किस आर्टिकल में वर्णित है, तो आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद इक्यावन ए। अब देखिए ये तो है भाग चार ए। अगर आपसे भाग चार पूछे, भाग चार के अंदर किसका वर्णन है, तो नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन है। और नीति निर्देशक सिद्धांत किस अनुच्छेद के अंदर है, तो अनुच्छेद 36 से अनुच्छेद इक्यावन तक वर्णित हैं। साथ ही आपको भाग तीन का भी पता होना चाहिए। भाग तीन के अंदर मौलिक अधिकारों का वर्णन है, ध्यान रखिएगा। और मौलिक अधिकारों का विस्तार अनुच्छेद 12 से 35 तक है। ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, ये मौलिक अधिकार के अंतर्गत ही आता है और इसका जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल 32। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके सामने 22 स्क्रीन पर, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? सबसे आसान प्रश्न है, ये प्रश्न किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए।
तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो सातवां स्थान है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन अगर हम बात करें जनसंख्या के आधार पर तो भारत का दूसरा स्थान है पूरे विश्व में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23 सामने, कौन सा शहर गोदावरी नदी के तट पर स्थित है? बताइए। Which city is situated on the banks of Godavari? सही जवाब रहेगा आपका ऑप्शन बी, नासिक शहर जो है यह गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। साथ में आपको बद्रीनाथ भी पता होना चाहिए, बद्रीनाथ अलकनंदा नदी के किनारे स्थित है। मथुरा जो है यह यमुना नदी के किनारे है और लखनऊ जो है ये किस नदी के किनारे है? तो यह गोमती नदी के तट पर स्थित है। ध्यान रखिएगा, ये टॉपिक वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने स्क्रीन पर है, आंसर देंगे। नंदी पहाड़ियां स्थित हैं। Nandi hills is situated at Tamil Nadu, Telangana, Karnataka, Uttarakhand. Nandi hills कहाँ पर है? तो राइट आंसर मैच करें, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, कर्नाटक में स्थित है। अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 25 है सामने स्क्रीन पर, अडोल्फ हिटलर का संबंध किस देश से है? Adolf Hitler is related to which country? China, Russia, Japan या फिर जर्मनी? तो ध्यान रखिएगा अडोल्फ हिटलर जो है यह जर्मनी का चांसलर था। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर आप सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर 26 है सामने स्क्रीन पर, द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष शुरू हुआ था? जल्दी से बताइए। तो देखिएगा सेकंड वर्ल्ड वॉर की बात कर रहा है तो ये 1939 में स्टार्ट हुआ था, क्लियर, और 1945 में इसका एंड हो गया था, राइट। ऐसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वार देखिएगा 1914 में शुरू हुआ था प्रथम विश्व युद्ध, और 1918 में समाप्त हो गया था प्रथम विश्व युद्ध। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, वांडीवाश के युद्ध में इंग्लैंड इंग्लिश सेना ने डैश को हराया था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से बताइएगा इसका क्या आंसर करेंगे। हाँ जी, in the battle of Wandiwash the English army defeated. तो देखिए पहला प्रश्न है वांडीवाश का युद्ध कब लड़ा गया? तो ध्यान रखिएगा 22 जनवरी 1760 में वांडीवाश की लड़ाई हुई थी, क्लियर है। इसमें इंग्लिश सेना ने फ्रांसीसी को हराया था, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है। तो अगर आपसे पूछे कि वांडीवाश का युद्ध किनके बीच लड़ा गया, तो इंग्लिश सेना और फ्रांसीसियों के बीच में लड़ा गया, जिसमें इंग्लिश सेना जीती थी और फ्रांसीसी जो है वो हार गए थे।
क्लियर है? चलिए 28 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, टीपू सुल्तान को डैश का शेर भी कहा जाता था। Tipu Sultan was also known as the lion of Srirangapatnam, Mysore, Bengal, Lahore. हाँ जी, क्या आंसर कर रहे हो? तो आंसर मैच कीजिएगा। जो भी यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं मैसूर, उनका करेक्ट आंसर है। टीपू सुल्तान को मैसूर का शेर भी कहा जाता था। अब यहीं से प्रश्न आपको होमवर्क के लिए देता हूँ, टीपू सुल्तान की राजधानी का नाम बताना है। टीपू सुल्तान की राजधानी कौन सी है? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में सभी करेंगे। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, शारदा अधिनियम का संबंध किससे है? बाल विवाह, समाज सुधार, शिक्षा या फिर अर्थव्यवस्था। तो जो शारदा एक्ट है उसका संबंध बाल विवाह से है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ चलते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर है, किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? Which Sikh Guru founded the Khalsa Panth? Guru Arjan Dev, Guru Tegh Bahadur, Guru Gobind Singh या फिर गुरु नानक देव। तो राइट आंसर मैच करेंगे, ऑप्शन आपका सी रहेगा, गुरु गोविंद सिंह, सिखों के दसवें और अंतिम गुरु, इन्होंने ही खालसा पंथ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपके सामने स्क्रीन पर, ब्रह्म समाज की स्थापना किस वर्ष की गई? जल्दी से आंसर दीजिए। In which year the Brahmo Samaj was established? हाँ जी, क्या आंसर करोगे? तो ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी? 1828 में हुई थी। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। और राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई है, ये भी सभी को पता होना चाहिए और सभी को पता भी होगा। क्वेश्चन नंबर 32 आपके सामने है, भीमबेटका गुफा किस राज्य में है? जल्दी से बताइए, super important. In which state is the Bhimbetka cave located? Telangana, Karnataka, Odisha, Madhya Pradesh. क्या आंसर करोगे? जो भी यहाँ पे ऑप्शन डी को आंसर दे रहा है मध्य प्रदेश, उनका आंसर करेक्ट है। भीमबेटका की गुफा जो है यह मध्य प्रदेश में है। चलें आगे, चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 33 आपके सामने स्क्रीन पर, कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंधित है? Which Veda deals with religious rituals? Yajurveda, Rigveda, Samaveda, Atharvaveda.
तो जितने भी धार्मिक अनुष्ठान होते हैं, यज्ञ वगैरह होते हैं, उसके ये इनका वर्णन यजुर्वेद में किया गया है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। सामवेद के बारे में सभी को पता है ना? सामवेद के अंदर संगीत का वर्णन है। अथर्ववेद के अंदर जादू टोने इत्यादि का वर्णन है, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, तीर्थकर शब्द किस धर्म से संबंधित है? To which religion is the world Tirthankara related? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म या फिर यहूदी धर्म? तो क्या आंसर कर रहे हो यहाँ पे? जितने भी विद्यार्थी ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं, जैन धर्म, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जैन धर्म में ही तीर्थकर हुए थे, टोटल 24 तीर्थकर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 35 आपके सामने स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 35 है, फीफा विश्व कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिएगा। FIFA world cup is associated with which sport? क्या आंसर करोगे? जल्दी से आंसर देना है आपको इस प्रश्न का। तो देखिएगा जो फीफा विश्व कप है इसका संबंध फुटबॉल से है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। अब इससे आपको दो तीन क्वेश्चन पता होना चाहिए। फीफा जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, ये आपको ध्यान रखना है। और एक चीज़ आपको और पता होनी चाहिए, फीफा की स्थापना कब हुई? फीफा की स्थापना कब हुई, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसकी स्थापना 1904 में हुई है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ। आपके सामने स्क्रीन पर है, ओलंपिक खेलों में हॉकी में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस वर्ष जीता था? In which year did India win the first gold medal in hockey in the Olympic Games? 1924, 1928, 1932 या फिर 1936? सही जवाब रहेगा ऑप्शन बी। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर दिया है 1928, उनका करेक्ट आंसर है। हॉकी में भारत ने पहला स्वर्ण पदक इन ओलंपिक गेम्स 1928 में जीता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपके सामने स्क्रीन पर है, आंसर दीजिएगा। हिंदुओं का तीर्थ स्थल सबरीमाला किस राज्य में स्थित है? In which state Sabarimala is in the pilgrimage site of Hindus? Maharashtra, Kerala, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh. तो सबरीमाला जो है यह हिंदुओं का तीर्थ स्थल है और ये कहाँ पे है? केरल में है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। आंसर सभी को मैच करते जाना है, लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए ही चाहिए। चलें आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 38 सामने स्क्रीन पर है, अनब्रेकेबल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book Unbreakable? Chetan Bhagat, Aruna Shourie, Mary Kom, Charles Dickens.
तो अनब्रेकेबल पुस्तक के जो लेखक है वो कौन है? मैरी कॉम है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। और मैरी कॉम कौन है? एक फीमेल बॉक्सर है, आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 39 है सामने स्क्रीन पर, नाटो का पूर्ण रूप क्या है? जल्दी से आंसर दीजिए भाई इस प्रश्न का, नाटो का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिएगा, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए नाटो की स्थापना कब हुई है, नाटो का स्टेबलाइजेशन कब हुआ है। तो 4 अप्रैल 1949 को नाटो की स्थापना हुई है। क्लियर है। और नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में है, ब्रुसेल्स। हमसे पूछा है नाटो की फुल फॉर्म क्या है, तो North Atlantic Treaty Organisation. Option C आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 40 आपके सामने स्क्रीन पर, किस स्मारक को भारत का राष्ट्रीय स्मारक कहते हैं? Which monument is called the national monument of India? India Gate, Gateway of India, Rani ki Vav या फिर अशोक स्तंभ। आंसर मैच कीजिए। जिन्होंने भी ऑप्शन ए को आंसर दिया है इंडिया गेट, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। इंडिया गेट को भारत का राष्ट्रीय स्मारक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ चलते हैं, आपके सामने है, भौतिक शास्त्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति का नाम बताइए। सुपर इंपॉर्टेंट और very very static question. Name the first Indian person to win the Nobel Prize in physics. Rabindranath Tagore, C V Raman, Kailash Satyarthi, Satyajit Ray. तो देखिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला है सीवी रमन को रमन प्रभाव के लिए। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। सन ध्यान रखिएगा 1930 में इनको ये नोबेल पुरस्कार मिला है। आपके एग्जाम में सन भी पूछता है। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 42, स्क्रीन पर आंसर देंगे। पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? जल्दी से आंसर दीजिए। Which is the most responsible factor for plant diseases? जीवाणु, विषाणु, कवक, प्रोटोजोआ। तो देखिए पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? फफूंदी है, फंगस है, जिसको कवक बोलते हैं। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 43 की तरफ आपके सामने स्क्रीन पर। पोलियो की रोकथाम के लिए पहली प्रभावी वैक्सीन किसने बनाई थी? Who made the first effective vaccine for the prevention of polio? Option आपके सामने है, समय चाहिए तो सेशन को रोकिएगा। तो देखिएगा पोलियो की जो वैक्सीन बनाई थी वो किसने बनाई थी? जोनास ई सॉल्क ने बनाई थी। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 44 की तरफ। आपके सामने है ओजोन का अणुसूत्र क्या है? ऑप्शन सामने स्क्रीन पर है, which is the molecular formula of ozone. Ozone oxygen का एक अपरूप है, ये आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? ओजोन का फॉर्मूला क्या है? ओ थ्री है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। और देखिएगा इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पे मिलेगा। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आपने Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में जाके Telegram Channel को ज्वाइन करिएगा। हमारी हर क्लास की पीडीएफ वहाँ पे अपलोड होती है और साथ में हर क्लास की नोटिफिकेशन भी वहाँ पर जाती है। राइट। क्वेश्चन नंबर 45 आपके सामने स्क्रीन पर है, गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है? जल्दी से इसका आंसर दे दो, अब फटाफट से आंसर दीजिएगा। और जो भी विद्यार्थी ध्यान रखिएगा एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, हमारा सेकंड चैनल है Shubham E classes 2.0। Daily शाम को सात बजे उस चैनल पे एसएससी जीडी की प्रैक्टिस करवाई जाती है। इस चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां जाके हमारे इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं Shubham E classes 2.0। गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है? मीथेन है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। फॉर्मूला ध्यान रखिएगा सी एच फोर। एग्जाम में फॉर्मूला भी दे सकता है इन सब की बजाय। क्वेश्चन नंबर 46 है आपके सामने स्क्रीन पर, समय को मापने के यंत्र को डैश कहा जाता है। The instrument use to measure time is called ergometer, barometer, chronometer, cryometer. क्या आंसर करोगे? तो देखिए समय को मापने के यंत्र को क्या बोलते हैं? तो ये बोला जाता है क्रोनोमीटर। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर होगा। देखिए जो पानी के बड़े बड़े जहाज होते हैं ना, उसमें समय का पता लगाने के लिए ये यंत्र लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 47, समुद्र में डूबी वस्तु का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? Which instrument is use to find the object submerged in the sea? Option आपके सामने है सोनार, रडार, लेजर, क्यूसेक। बताइए, मैच करिए answer. Option A correct answer होगा। सोनार का प्रयोग समुद्र में डूबी वस्तु का पता लगाने के लिए किया जाता है। 48 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 है, खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? खेतड़ी एल्यूमिनियम, कैडमियम, तांबा, सोना। तो देखिएगा खेतड़ी जो है यह राजस्थान में एक अयस्क है, एक खान है। इसके अंदर क्या प्राप्त होता है? तांबा प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। 49 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? On which river is Nagarjuna Sagar dam built? Kaveri, Godavari, Krishna या फिर सिंधु?
तो नागार्जुन सागर बांध का निर्माण कृष्णा नदी पर हुआ है। ऑप्शन आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अच्छा, कमेंट बॉक्स में ये भी बताइएगा नागार्जुन सागर बांध जो है यह कहाँ स्थित है? नागार्जुन सागर बांध कहाँ स्थित है? क्लियर। क्वेश्चन नंबर 50 देखिए आपके सामने, भारतीय संविधान में कितनी प्रकार की सूचियां हैं? बताइए जल्दी से। How many types of list are there in the Indian constitution? बताइए जल्दी से क्या आंसर करेंगे। तो देखिए ये आपसे सूचियां पूछा है, एक और होता है अनुसूचियां। क्या होता है? अनुसूचियां हैं। इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों डिस्कस कर लेते हैं। सूचियां क्या है? तीन प्रकार की होती हैं। आपने सुना होगा राज्य सूची, केंद्र सूची या फिर संघ सूची बोलते हैं, और आपका एक है समवर्ती सूची। तो सूचियां जो हैं ये तीन प्रकार की होती हैं। क्लियर। अनुसूची आपको पता होने चाहिए। अनुसूचियां आप कितनी हैं? टोटल अब बारह अनुसूचियां हैं। और जब संविधान सभा का निर्माण हुआ था उस समय अनुसूचियों की संख्या कितनी थी? आठ थी। ये अलग चीज़ें हैं और ये आपकी अनुसूचियां अलग हैं, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 51 है आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर जल्दी से देंगे। पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? Where was the capital of Pallavas? Tanjore, Brihadeeswara, Kanchipuram, Manyakheta. Right answer क्या होगा? ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? कांचीपुरम में थी। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका करेक्ट है। पल्लव वंश का संस्थापक भी आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? तो सिंह विष्णु था। ध्यान रखिएगा, पल्लव वंश का संस्थापक सिंह विष्णु। क्लियर है। तंजोर क्या है? तंजोर जो है यह चोल वंश की राजधानी थी। चोल वंश का संस्थापक भी पता होना चाहिए, कौन था? विजयालय। तो दोस्तों ये थे आज के आपके टॉप 51 जीके और जीएस के मिक्स क्वेश्चन। बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा और इक्यावन प्रश्नों में आज आपका स्कोर कितना है। सभी को ईमानदारी से स्कोर कमेंट करना है। और अगर आपने अभी तक हमारी ई बुक्स नहीं ली हैं तो स्क्रीन पर आपको डिटेल दिखाई दे रही है, आप इनमें से कोई भी ई बुक्स ले सकते हैं, आपके एग्जाम के लिए दोनों ही हेल्पफुल रहेंगी। तो मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।